नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका 5G Duniya Study news channel के ऊपर। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं NIC नेशनल राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र उनके द्वारा न्यू भर्ती जारी की गई है। नोटिफिकेशन है वो भी जारी हो चुका है, उसकी जानकारी आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वोरियस पद रखे गए हैं, यानी अलग अलग पदों पर ये भर्ती की जाएगी। इसमें अलग अलग पद रखे गए हैं, पाँच सौ अट्ठानवे पदों पर ये भर्ती की जाएगी। ऑल इंडिया का जो भी स्टूडेंट इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकता है। अब इसके फॉर्म है वो ऑनलाइन भरे जाएंगे और आवेदन है वो चार मार्च से शुरू होंगे। आप चार मार्च से इनकी इस भर्ती के आवेदन शुरू हो जाएंगे, चार मार्च से आवेदन कर सकते हैं। इस भर्ती के अंदर जो भी कैंडिडेट आवेदन करना चाहता है, आयु सीमा क्या रखी गई है, एप्लीकेशन फीस क्या लगेगी, योग्यता क्या रखेगी, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अब चलते हैं हमारी बोर्ड की स्क्रीन के ऊपर, वहाँ पर बताता हूँ पूरी जानकारी। जो भी कैंडिडेट आवेदन करना चाहता है, चार मार्च से इनके आवेदन शुरू हो जाएंगे। पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। चलते हैं स्क्रीन के ऊपर, वहाँ पर बताता हूँ पूरी जानकारी।
तो दोस्तों आ चुके हैं बोर्ड की स्क्रीन के ऊपर। NIC रिक्रूटमेंट है उसकी जानकारी आपको बताने वाला हूँ। न्यू भर्ती जारी की गई, इसकी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। अब NIC भर्ती को निकाला गया है, जो नेशनल इंफ्रो सेंटर है NIC, उनके द्वारा ये भर्ती निकाली गई है। इसके अंदर पोस्ट रखी गई है, यहाँ पे अलग अलग पोस्ट रखी गई है, तो इसमें वोरियस पद मैंने यहाँ पे लिख दिया है। आगे सब कुछ बताने वाला हूँ, वीडियो को एंड तक देख लेना। इसमें जो वैकेंसी डिटेल रखी गई है NIC भर्ती के लिए, NIC के लिए पाँच सौ अट्ठानवे पदों पर भर्ती की जाएगी और जॉब लोकेशन है ऑल इंडिया का जो भी कैंडिडेट है इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकता है। NIC भर्ती के लिए पाँच सौ अट्ठानवे पदों के लिए। आगे बात कर लेते हैं इनके फॉर्म है वो कब से शुरू होंगे। जो NIC भर्ती के लिए अप्लाई करना चाहता है, अप्लाई करने की डेट है वो चार मार्च इनके आवेदन शुरू हो जाएंगे। फॉर्म भरने की लास्ट डेट है वो रखी गई चार अप्रैल दो हज़ार तेईस तक आप आवेदन कर सकते हैं इस भर्ती के लिए। तो इनके फॉर्म है चार मार्च से शुरू हो जाएंगे। आगे एज लिमिट की बात कर लेते हैं। एज लिमिट किस प्रकार से रखी गई, जो भी कैंडिडेट आवेदन करना चाहता है टिक्स भर्ती के लिए जो भी अप्लाई करना चाहता है, जो भी स्टूडेंट है, न्यूनतम आयु है अठारह वर्ष से लेकर तीस वर्ष तक रखी गई। अठारह से तीस वर्ष का जो भी स्टूडेंट है इसके लिए अप्लाई कर सकता है। इस भर्ती की आयु की गणना है वो चार अप्रैल दो हज़ार तेईस को आधार मानकर की जाएगी। इसके अलावा जो कैंडिडेट है, जो भी कैंडिडेट है O B C, W S, S S T जो कैंडिडेट है आरक्षण वर्गों के सरकार के नियम अनुसार है आयु सीमा में छूट दी जाएगी। जब आप फॉर्म भरेंगे उस समय आपकी एज की काउंट ऑटोमेटिक वहाँ पे हो जाएगी और आपको वहाँ पे छूट दी जाएगी। तो जो भी कैंडिडेट इस भर्ती के लिए अप्लाई करना चाहता है NIC के लिए, तो अठारह से तीस ईयर का स्टूडेंट है वो अप्लाई कर सकता है और चार अप्रैल दो हज़ार तेईस को आधार मानकर की जाएगी। अब इसमें एप्लीकेशन फीस की बात कर लेते हैं। एप्लीकेशन फीस कितनी रखी गई है फॉर्म भरने के लिए। जो भी कैंडिडेट NIC रिक्रूटमेंट के लिए अप्लाई करना चाहता है, एप्लीकेशन फीस जनरल का हो, ओबीसी का हो, ईडब्ल्यूएस का छात्र, उनके लिए आठ सौ रुपये आवेदन फीस रखी गई है। Application S S T, P W D female उनके लिए किसी भी प्रकार का कोई आवेदन शुल्क नहीं रखा गया है। आपका पेमेंट है वो ऑनलाइन माध्यम से किया जाएगा। तो S S T, P W D female वर्ग के लिए किसी प्रकार का कोई चार्ज नहीं है। आपका फॉर्म है फॉर्म भरने के लिए किसी प्रकार का कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा। और जनरल ओबीसी डब्ल्यू एस का उनके लिए आठ सौ रुपये आवेदन फीस लगेगी। आगे बात कर लेते हैं योग्यता क्या रखी गई है और वैकेंसी डिटेल पोस्ट बता दिया है।
सब कुछ यहाँ पे यहाँ पे है पोस्ट, यहाँ पे वैकेंसी, यहाँ पे योग्यता। अब साइंटिस्ट बी है उनके लिए 71 पद रखे गए हैं। साइंटिस्ट ऑफिसर होता है इंजीनियरिंग उनके लिए 196 पद रखे गए हैं। साइंटिस्ट टेक्निशियल असिस्टेंट होता है उनके लिए 331 पद रखे गए हैं। यहाँ पे योग्यता देख सकते हैं, जो साइंटिस्ट बी है उनके लिए B tech, M tech, M C होनी चाहिए, एम एस सी, इस प्रकार से यहाँ पे योग्यता रखी गई। जो भी कैंडिडेट आवेदन करना चाहता है इन तीन पद के लिए जो भी अलग अलग पद निकाले गए हैं तो यहाँ पे योग्यता है इस प्रकार से रखी गई है। अब आगे सिलेक्शन प्रोसेस किस प्रकार से रखा गया है, इस भर्ती का सिलेक्शन प्रोसेस है वो कैसे होगा। अब सिलेक्शन प्रोसेस की बात कर लेते हैं। जो भी कैंडिडेट आवेदन करना चाहता है उसके सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम होगा, फिर आपका इंटरव्यू होगा। जो साइंटिस्ट भी है ऑफिसर इसके लिए अप्लाई करेगा इंजीनियर के लिए तो उनका इंटरव्यू होगा, फिर आपके डॉक्यूमेंट्स वो वेरिफिकेशन, फिर आपका मेडिकल एग्जामिनेशन। तो इस प्रकार से रखा गया है सिलेक्शन प्रोसेस। अगर आपको NIC भर्ती की जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि जो भी न्यू भर्ती आती है उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके।